तो हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग, कैसे चल रही है आपकी सबकी पढ़ाई? बढ़िया एकदम। तो my name is Sanjeev Pandey और स्वागत है आपका अपने प्यारे से चैनल में, खूबसूरत से चैनल में, jrtutorials में। सो, जैसे कि आपको पता है, we have started the topic which is nothing but optics. Optics हम लोग ने स्टार्ट कर लिया, उसमें हम लोग ने लेक्चर नंबर 6 देख लिया था। आज हम लोग बात करने वाले हैं लेक्चर नंबर 7 में, और लेक्चर नंबर 7 में हम लोग बात करने वाले हैं ऑप्टिकल, ऑप्टिकल मैं बार बार ऑप्टिकल बोल रहा हूँ, ओके, ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट की। ओके, ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट मतलब क्या है कि भाई ऐसा इंस्ट्रूमेंट जो तुम्हारे लाइट पे, ओके, लाइट पे डिपेंडेंट है, रे पे डिपेंडेंट है, वो कहानी हम लोग देखने वाले हैं। जैसे कि मान लो हम लोग जब लैब में जाते हैं हमारे, तो लैब में हम लोग यूज करते हैं simple microscope, compound microscope. So that is nothing but optical instrument. Okay, अगर बहुत दूर के डिस्टेंस को देखना है तो बहुत दूर के डिस्टेंस को देखने के लिए हम लोग क्या करते हैं, मतलब किसी मान लो प्लैनेट को ऑब्जर्व करना है, ओके, तो किसी प्लैनेट को देखने के लिए हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग वहां पे यूज कर रहे हैं टेलीस्कोप। सो वो भी एक ऑप्टिकल, ऑप्टिकल वापस ऑप्टिकल बोल रहा हूं, okay, optical instrument, okay, optical instrument, okay. अब फटाफट कमेंट आ जाना चाहिए कि सर अटक गए, सर ने फंबल कर दिया, अरे निकल जाता है कभी कभी, okay. So optical instrument, optical instrument, देखा अब बराबर बोला ना, ओके। चलो सो यहां पे आ जाओ। सो सबसे पहला हम लोग बात करेंगे, तो सबसे पहला बात करेंगे हम लोग किसका, हम लोग बात करेंगे सिंपल माइक्रोस्कोप का। देखो सिंपल माइक्रोस्कोप क्या होता है, एक तरह का, ये एक तरह का मान लो एक लेंस है, सिंगल, तुम्हारा जो मैग्नीफाइंग लेंस होता है ना, तुम लोगों ने देखा रहेगा, जिससे तुम लोग बचपन में पेपर में आग जलाते थे, यस नो, तो वो पेपर में जो आग जलाते थे ना, वो जो मैग्नीफाइंग ग्लास था ना, वही तुम्हारा सिंपल माइक्रोस्कोप है। यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे सिंगल लेंस यूज होता है। क्या होता है, सिंगल लेंस यूज होता है यहाँ पे, ओके। सो अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे हम लोग डिस्कस करने वाले हैं मैग्निफिकेशन की, मतलब कितना मैग्नीफाई हो रहा है चीज, ओके। और अगर स्पेशली बोलूं तो angular magnification, linear magnification already हम लोग ने देख लिया है पहले वाले वीडियोस में। यहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं एंगुलर मैग्निफिकेशन या फिर सिर्फ मैग्निफिकेशन बोल रहा हूं उसको ऐसा, ओके। सो एंगल में क्या चेंजेस आ रहा है वो हम लोग यहां पे देखने वाले हैं, that is called angular magnification. So क्या होता है एंगुलर मैग्निफिकेशन? सो मान लो कि एक ऑब्जेक्ट है, let us consider यहां पे, और यहां पे एक लेंस रखा हुआ, मान लो यहां पे मैं देख रहा हूं ये तुम्हारा ऑब्जेक्ट है और यहां पे मेरी आंखें हैं, ओके। तो ये जो डिस्टेंस है ना, this is called distance D, ये D, what is D? D is called as DDV, distance of distinct vision. ये तुम लोगों ने पढ़ा रहेगा, okay. What is DDV? Distance, distance of distinct vision, okay. So अगर मैं किसी मिनिमम ह्यूमन आई के लिए कितना होता है बताओ जरा, कमेंट करके तुम लोग बताओगे, मैं नहीं बताऊंगा, चलो कमेंट करके तुम लोग बता देना कि ह्यूमन आई के लिए मिनिमम डीडीवी कितना होना चाहिए, ओके। सो कम से कम डिस्टेंस कितना है, मेरे मुंह से अगर निकल गया बीच में तो पता नहीं, बट नहीं निकालूंगा मैं, ओके, मैं नहीं बताने वाला हूं कितना होगा, ओके। सो यहां पे देखो क्या हो जाएगा। सो अगर हम लोग देखें तो यहाँ पे मिनिमम जो डिस्टेंस है उसको हम लोग ने कैपिटल डी ले लिया, मतलब जब तक हम लोग ने लेंस नहीं लगाया है तब तक उस ऑब्जेक्ट को देखने के लिए मेरे को कितना मिनिमम डिस्टेंस चाहिए, that is D. But मान लो कि बीच में अगर मैंने लेंस लगा दिया तो लेंस लगा दिया तो कहानी चेंज हो जाएगी। तो विदाउट लेंस जो एंगल बन रहा है that is called alpha.
और लेंस लगाने के बाद जो एंगल बन रहा है उसको हम लोग बोलते हैं बीटा। तो हम लोग क्या बोलते हैं? बीटा। ओके, मतलब मैग्नीफाइंग पावर कैसे डिफाइन करते हैं? मैग्नीफाइंग पावर डिफाइन करते हैं beta divide by alpha. And what is beta? Beta भाई लेंस लगाने के बाद जो इमेज का एंगल बन रहा है, जो विजुअल एंगल बन रहा है, दैट इज कॉल्ड बीटा। और विदाउट लेंस, विदाउट लेंस जो एंगल बन रहा है ऑब्जेक्ट के साथ, वो उसको क्या बोलते हैं? अल्फा। तो मैग्नीफाइंग पावर को अगर हम लोग डिफाइन करने जाएं, मैग्नीफाइंग पावर या फिर मैग्नीफिकेशन को अगर हम लोग डिफाइन करना चाहें तो कैसे डिफाइन करेंगे? It is a ratio of visual angle. देखो sir, it is a ratio of visual angle made by the image form by that optical instrument to the, मतलब ये पूरा का पूरा क्या हो गया? बीटा हो गया, to the visual angle subtended by the object when kept at DDV. Okay, मतलब beta divide by alpha. This is nothing but a magnifying power और मैग्निफिकेशन किसका? माइक्रोस्कोप का। कौन से माइक्रोस्कोप का? सिंपल माइक्रोस्कोप का। ओके, मतलब ये जनरल माइक्रोस्कोप का है पावर, ऐसा नहीं कि सिर्फ सिंपल के लिए लगेगा, कंपाउंड के लिए भी यही फॉर्मूला लगेगा। ओके, अब स्पेशली अगर हम लोग सिंपल माइक्रोस्कोप की बात करें तो सिंपल माइक्रोस्कोप में मैग्निफिकेशन का पावर क्या हो जाएगा वो हमको देखना है। ओके, चलो, so let us start with, यहाँ पे अगर हम लोग देखेंगे तो हमारा रे डायग्राम तुमको रेडी दिख रहा होगा, यस और नो। सो ये, ये मेरा ऑब्जेक्ट है, मान लो रेड कलर, हाँ मान लो ये ऑब्जेक्ट है। ओके, ए भी मेरा ऑब्जेक्ट है, ये ऑब्जेक्ट है। अब यहाँ पे देखेंगे तो रे यहाँ पे ट्रैवल करेगा, एक रे ऐसा ट्रैवल करेगा, ये ऐसा बेंड होगा, ऐसा बेंड होगा, यहाँ पे कहीं पे इंटरसेक्ट नहीं करेगा, ये इस तरफ फिर हमको एक्सटेंड करना पड़ेगा, फिर यहाँ पे ये इंटरसेक्ट करेगा। मतलब यहाँ पे जो इमेज मिल रहा है वो वर्चुअल इमेज मिल रहा है। क्या मिल रहा है? वर्चुअल इमेज मिल रहा है, याद रखना। ओके, सो अब मैग्नीफाइंग पावर की बात करते हैं। तो यहाँ पे अगर हम लोग देखेंगे, यहाँ पे पहले ही अगर हम लोग देख लेंगे तो यहाँ से अल्फा क्या मिलेगा, देखो जरा, यहाँ से अगर मैं अल्फा कैलकुलेट करने जाऊं या फिर टैन अल्फा कैलकुलेट करने जाऊं तो टैन अल्फा क्या मिलेगा? टैन अल्फा मेरे को मिलेगा, टैन क्या होता है? अपोजिट। मान लो ये मेरा ऑब्जेक्ट ए और बी है, ओके, ए और बी है, ए और बी है ना, देख लेते हैं डायग्राम में, ए और बी है। चलो, सो यहाँ पे देखेंगे, सो टैन क्या मिलता है? Opposite, opposite by A B by D, D बोले तो adjacent D. But since angle is very small, मैंने बताया था भाई जब ऑप्टिकल की पढ़ाई कर रहे थे तो भी हम लोग ने जब लेंस मेकर फॉर्मूला देखा था वहां पे भी देखा था, तो एंगल इज वेरी स्मॉल, मतलब टैन अल्फा बिकम अल्फा। तो यहाँ पे अल्फा क्या मिलेगा मेरे को? यहाँ पे अल्फा मिल जाएगा मेरे को ए बी बाय डी। क्या मिलेगा? ए बी बाय डी, ये ए बी है, ए बी बाय डी। ओके, ये अल्फा मिल गया मेरे को। अब बीटा कैसे कैलकुलेट करेंगे? बीटा के लिए हम लोग यहाँ पे कैलकुलेट करेंगे, यहाँ पे देखेंगे हम लोग बीटा। तो यहां से बीटा क्या मिलेगा देखो जरा, यहां से बीटा मुझे मिल जाएगा, that is beta is equals to not beta, tan beta. और बाद में हमको पता है जब टैन बीटा मिल जाएगा तो हम लोग कंसीडर करेंगे कि एंगल बहुत स्मॉल है, तो वहां से हमको बीटा मिल जाएगा। तो यहां से टैन बीटा क्या मिलेगा देखो जरा, टैन बीटा क्या मिलेगा? टैन बीटा मिलेगा opposite, that is A B by adjacent, adjacent nothing but u. Okay, adjacent is nothing but u by image distance है, यस और नो, ये सॉरी ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है, और यहाँ पे image distance that is nothing but v, यहाँ पे इमेज फॉर्म हो रहा है, है ना। सो यहाँ पे tan beta, since angle is very small, angle is very small, क्या मिलेगा, tan beta b, tan beta is very small, तो यहाँ पे क्या बन जाएगा, बीटा बन जाएगा, तो beta is equals to AB by u, beta is equals to AB by u, yes और नो। तो यहाँ पे मेरे को, यहाँ पे मेरे को अल्फा मिल गया है, यहाँ पे मेरे को बीटा मिल गया है, मेरे को मैग्निफिकेशन का पावर पता है, क्या होता है मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला, मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला होता है that is beta by alpha. What is beta? Beta is nothing but A B by U divide by, what is alpha, देखो जरा अल्फा यहाँ पे क्या है, A B divide by D, तो यहाँ पे आ जाएगा A B divide by D, A B A B get cancel, D ऊपर चला जाएगा, यू नीचे आ जाएगा, तो मेरे को क्या मिलेगा, D by U. This is nothing but a magni power for simple microscope. This is nothing but a magnification या फिर magnifying power of simple microscope, that is D by U. What is D? D is nothing but DDV, और ह्यूमन आई के लिए कितना होता है ये तुमको बताना है, मैं नहीं बताऊंगा। और what is U? U is nothing but image distance, U is nothing but image distance. अब बहुत लोग को ये डाउट आएगा कि सर यहाँ पे you minus होना चाहिए, नहीं, ये ये मॉड है, मतलब यहाँ पे हम लोग ने सिर्फ उसका मैग्नीट्यूड कंसिडर किया है। ओके क्लियर, बात समझ में आ गई। अब इसमें भी कंडीशन है कि भाई मिनिमम मैग्निफिकेशन हम लोग कितना कर सकते हैं, मैक्सिमम मैग्निफिकेशन हम लोग कितना कर सकते हैं, तो इसमें हमको कंडीशन भी देखना है। Okay, so let us start with the condition. इसको थोड़ी देर के लिए साइड में कर देते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो let us start with the condition. Okay, so पहला कंडीशन देखेंगे हम लोग, केस वन क्या है देखो जरा। तो केस वन देखेंगे मैक्सिमम मैग्निफिकेशन के लिए, मैक्सिमम मैग्निफिकेशन के लिए। सो कितना मैक्सिमम मैग्निफिकेशन हो सकता है, देखो मैक्सिमम मैग्निफिकेशन के लिए, मैक्सिमम मैग्निफिकेशन के लिए अगर हम लोग देखने जाएं तो इमेज फॉर्मेशन पास में होना चाहिए। इमेज फॉर्मेशन कहां पे होना चाहिए, बहुत पास होना चाहिए। मतलब एक्चुअल में तुम्हारा इमेज सबसे पास कहां पे बन सकता है, डीडीवी पे, ये सुनो। तो यहां पे तुम्हारा जो इमेज है वो सबसे पास बनना चाहिए, मतलब तुम्हारा जो इमेज डिस्टेंस है वो क्या हो जाना चाहिए, डी हो जाना चाहिए, और माइनस डी हो जाना चाहिए। क्यों माइनस डी भाई, क्योंकि इस तरफ है, यस और नो। ओके, ऑब्जेक्ट कहां पे रखा है, मान लो ऑब्जेक्ट रखा है ऑब्जेक्ट डिस्टेंस पे, लेट्स से माइनस यू पे, और ये कॉन्वेक्स लेंस है तो इसका फोकस क्या हो जाएगा, फोकस हो जाएगा प्लस, यस और नो, प्लस एफ हो जाएगा फोकस। ओके, बात समझ आ रही नहीं समझ आ रही? चाहिए तो इसको डिटेल में लिख देता हूं, मैं शॉर्ट में लिख रहा हूं बट तुमको चाहिए तो डिटेल में लिख देता हूं। ओके, सो ये तुम्हारा इमेज डिस्टेंस है, यस और नो। तो इमेज सबसे पास फॉर्म होना चाहिए, सबसे पास कम से कम इमेज कितना फॉर्म हो सकता है, डीडीवी पे, उससे पास तो नहीं आ सकता ना, उससे पास आएगा तो हमको दिखेगा ही नहीं, यस और नो। तो सबसे कम मिनिमम सेफ डिस्टेंस कितना है, डीडीवी। ओके, तो इमेज सबसे पास आएगा तो ही उसको ज्यादा मैग्निफिकेशन बोलेंगे ना। और ऑब्जेक्ट कहां पे रखा है, मान लो कोई माइनस यू डिस्टेंस पर रखा है और एफ फोकस है, ये किसका है, फोकस, और ये रखा है मेरा ऑब्जेक्ट।
तो लेंस फॉर्मूला कंसीडर करो, what is lens formula, one by F is equals to one by V minus one by U, हाँ है ना, ये मेरे को पता है, ये लेंस फॉर्मूला है। तो यहाँ पे देखो हर एक का वैल्यू पुट करो, फोकस क्या हो जाएगा, वन बाय एफ प्लस हो जाएगा इज इक्वल्स टू वी देखो क्या हो जाएगा, वन बाय माइनस डी हो जाएगा, माइनस यू क्या हो जाएगा देखो जरा, वन बाय माइनस यू हो जाएगा, ये माइनस ये माइनस प्लस हो जाएगा, क्या मिलेगा one by F one by D plus one by U, और ये माइनस एज इट इज रहेगा, ये माइनस एज इट इज, या फिर इसको चाहिए तो ऊपर भेज दो, कोई प्रॉब्लम नहीं, ये माइनस को ऊपर भेज दो, तो माइनस वन बाय डी। अब क्या करो, डी से मल्टीप्लाई कर दो, क्या करो, डी से मल्टीप्लाई कर दो, तो डी से मल्टीप्लाई कर दोगे तो ये भी डी हो जाएगा, ये भी डी हो जाएगा, ये भी डी हो जाएगा, बराबर, ये डी ये डी कैंसिल, क्या मिलेगा देखो जरा, D by F is equals to minus one plus D by U. ये माइनस वन को इधर भेज दो, क्या मिलेगा देखो जरा, तो D by F plus one is equals to D by U. But what is this D by U? D by U है क्या? देखो मैग्निफिकेशन पावर है, ये सुनो, यही तो है मैग्नीफाइंग पावर। भाई डी बाई यू क्या है? मैग्नीफाइंग पावर है। तो यहां पे डी बाई यू के जगह क्या लिख सकता हूं? मैग्नीफाइंग पावर लिख सकता हूं कि नहीं लिख सकता हूं? यस लिख सकते हो सर। सो यहां पे रखो, यहां पे डी बाई यू कट कर दो, यहां पे लिख दो या फिर इस तरफ लिख दो, ज्यादा अच्छा। यहां पे क्या आएगा, magnifying power is nothing but क्या हो जाएगा, वन प्लस डी बाय एफ। ये माइनस था ना, ये इधर लेके आ गया, ये इधर लेके आ गया तो प्लस हो गया। तो ये मैग्नीफाइंग, ये मैक्सिमम कंडीशन है। क्या है ये? मैक्सिमम कंडीशन है, that is MP is equals to one plus D by F. ये मैक्सिमम कंडीशन है, मैक्सिमम केस है ये। ओके, मिनिमम के लिए कंडीशन क्या बनेगा देखो जरा, मिनिमम कंडीशन कब होगा भाई? इमेज कहां पे बने? इमेज एकदम दूर बने, ये सुनो, मिनिमम कंडीशन कब बनने वाला है? मिनिमम, मिनिमम सबसे कमा दे, सबसे छोटा मैग्नीफाइंग कब को कि इमेज तुम्हारा बहुत दूर बने। तो केस टू देख लो, केस टू बहुत सिंपल है, यहीं पे कर देते हैं तो तुम्हारे लिए स्क्रीनशॉट लेने के लिए अच्छा हो जाएगा। तो मान लो केस टू मिनिमम मैग्नीफाइंग पावर, तो मिनिमम मैग्नीफाइंग पावर की कहानी कैसे मिलेगी देखो जरा, मिनिमम, मिनिमम कम से कम मैग्नीफाइंग पावर चाहिए ना, तो कम से कम मैग्नीफाइंग पावर की कहानी कैसे मिलेगी जरा देखो तो यहाँ पे <coughs> तो क्या मिलेगा कम से कम। सो, यहां पे अगर हम लोग देखेंगे तो भाई मेरा जो इमेज है वो कहां चला जाएगा, इंफिनिटी पे। और जैसे ही इमेज इंफिनिटी पे चला गया भाई ऑब्जेक्ट कहां पे आ जाता है, ऑब्जेक्ट हमेशा फोकस पे आ जाता है। ये सुनो, जैसे ही अगर इमेज कहां चला गया इंफिनिटी पे, ऑब्जेक्ट कहां पे आ जाता है, फोकस पे आ जाता है। मतलब तुम्हारा फॉर्मूला क्या बनेगा, तुम्हारा फॉर्मूला बनेगा that is MP is equals to, यहां पे यू के जगह क्या हो जाएगा, यू के जगह एफ हो जाएगा, तो यहां पे क्या आ जाएगा, that is D by F, and this is nothing but for your maximum minimum magnification.
Okay, ये तुम्हारा मैक्सिमम है, मैक्सिमम कितना है 1 प्लस डी बाय एफ, और मिनिमम कितना है D by F. Okay, these are the two condition, ये, ये टू कंडीशन है जो सिंपल माइक्रोस्कोप में बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके, मैक्सिमम मैग्निफिकेशन यहां पे होगा और मिनिमम मैग्निफिकेशन ये कंडीशन पे होगा। क्लियर बात समझ में आ गई एवरीवन? समझ में आया सिंपल माइक्रोस्कोप? समझ में आया उसका मैग्नीफाइंग पावर क्या होता है? ओके, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना सिंपल माइक्रोस्कोप। उसके बाद हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, क्या डिस्कस करने वाले हैं हम लोग? कंपाउंड माइक्रोस्कोप। तो let us start with the compound microscope. देखो कंपाउंड माइक्रोस्कोप क्या होता है, नाम में ही कंपाउंड है। कंपाउंड मतलब क्या, यहाँ पे दो लेंस इस्तेमाल होंगे। अभी तक हम लोग एक ही लेंस इस्तेमाल कर रहे थे, अब यहाँ पे दो लेंस इस्तेमाल होंगे। ओके, सो यहाँ पे देखो जो तुम्हारे आंखों के पास वाला जो लेंस होगा ना, उसको हम लोग बोलेंगे आई पीस और आई लेंस, और जो ऑब्जेक्ट के पास होगा वो होगा तुम्हारा ऑब्जेक्टिव। क्या होगा? ऑब्जेक्टिव। फोकस की अगर बात करें तो इसका फोकस थोड़ा ज्यादा होगा और इसका फोकस थोड़ा कम होगा। ओके, इसका फोकस थोड़ा क्या होगा, ज्यादा होगा, और इसका फोकस क्या होगा, थोड़ा सा कम होगा। ओके, याद रखना, मतलब ऑब्जेक्टिव का फोकस कम होने वाला है और आई लेंस का तुम्हारा जो आई पीस है, ओके, उसको आई लेंस बोलो या फिर आई पीस बोलो, उसका फोकस क्या होने वाला है, ज्यादा होने वाला है। ओके, अब मान लो कि यहां पे कोई ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, ये ए बी ये ऑब्जेक्ट है। ओके, तो रे ट्रैवल होगा, देखो कैसे ट्रैवल होगा, एक रे ऐसे ट्रैवल होगा, ये यहां से रिफ्रैक्ट हो जाएगा, ओके, बेंड हो जाएगा, और एक रे डायरेक्टली ट्रैवल होगा, वो सेंटर पोल से जाएगा, पोल से जाएगा तो वो डायरेक्टली जाएगा। अब यहां पे इंटरसेक्ट हुआ, अब यहां पे इंटरसेक्ट होने के बाद यहां पे मेरे को क्या मिलेगा, एक वर्चुअल मिलेगा, एक वर्चुअल ऑब्जेक्ट मिलेगा, और ये वर्चुअल सॉरी वर्चुअल इमेज मिलेगा, और ये इमेज है ना, इसके लिए वर्चुअल ऑब्जेक्ट काम करेगा। अब यहां से क्या होगा, देखो एक पैरेलल लेंस ऐसे ट्रैवल होगा और एक पोल पे से जाएगा। अब ये इस तरफ कहीं पे भी इंटरसेक्ट नहीं करने वाले, तो ये पीछे साइड इंटरसेक्ट करेंगे, तो यहां पे मेरे को क्या मिलेगा, यहां पे मेरे को एक इमेज मिलेगा, and this image is nothing but क्या होगा, वर्चुअल एंड इरेक्ट, और बहुत बड़ा मैग्नीफाइंग होगा, मतलब बहुत ज्यादा मैग्नीफाइंग होगा। ओके, और यहां पे मेरे को मैग्निफिकेशन डिफाइन करना है, यहां पे भी मैग्निफिकेशन सेम है, बस जो फॉर्मूला है वो थोड़ा सा अलग है। जनरल फॉर्मूला तो same, that is beta by alpha, but अगर हम लोग सॉल्व करेंगे, सॉल्व करके जो मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला आएगा वो थोड़ा सा अलग आएगा। ओके, तो let us start with let us start with compound microscope. Compound microscope का फॉर्मूला देखने की कोशिश करते हैं। तो अल्फा का फॉर्मूला तो सेम रहेगा, अल्फा हमको पता है, अल्फा क्या ही होगा अगर हम लोग देखने जाए, अल्फा दोनों के लिए सेम है ना भाई, अगर बीच में मैंने लेंस नहीं लगाया हुआ है तो कंडीशन तो यही मिलेगा ना, तो अल्फा तो फिक्स है, that is A B by D, तो अल्फा तो फिक्स है दोनों के लिए, तो यहां पे ए बी बाय डी आ जाएगा। कहानी निकालनी है बीटा की, भाई बीटा क्या होगा यहाँ पे, यहाँ पे ध्यान से देखो बीटा क्या होगा। तो अगर यहाँ पे हम लोग बीटा देखें तो बीटा मतलब tan beta, but since angle is very small मैं tan बीटा की जगह सिर्फ बीटा लिख रहा हूं, तो यहां से tan बीटा क्या हो जाएगा, opposite, that is A dash B dash.
that is A dash B dash divide by UE. तो नीचे क्या आ जाएगा, यूई। मेरे को अल्फा मिल गया, मेरे को बीटा मिल गया, यस और नो। अब हम लोग क्या कंसीडर करेंगे, हम लोग मैग्नीफाइंग पावर कंसीडर करेंगे, that is beta by alpha. Okay, अब यहां पे ध्यान से देखो बीटा क्या है, that is A dash by B dash divide by UE. Alpha क्या है, तो अल्फा को डिनोमिनेटर में से न्यूमिनेटर में लेके जाता हूं तो ये उल्टा हो जाएगा, यस और नो, ये रेसिप्रोकल हो जाएगा ना, तो यहां पे क्या मिलेगा, डी बाय ए बी। अब ये वाले सिचुएशन में देखो ए बी और ए बी डैश कट नहीं रहे, ये ए वाले सिचुएशन में ए बी और ए बी डैश कट नहीं रहे, तो यहां पे हमको क्या करना पड़ेगा, यहां पे हमको कंसीडर करना पड़ेगा। देखो ये वाला ट्रायंगल दिख रहा है सबको, ध्यान से देखो ये वाला ट्रायंगल, ये वाला ट्रायंगल दिख रहा है, यूई वाला, ओके, ए बी डैश वाला, एवरीवन, ये वाला अलग से बनाता देखो, ये ए बी ये दिख गया, फिर ऐसा लाइन, फिर ये वाला ए डैश बी डैश दिख गया, तो थोड़ा सा नीचे ले लेते हैं, ये तुम्हारा ए डैश और बी डैश, और यहां से ये एक स्ट्रेट लाइन यहां से गया ऐसा दिख गया ये वाला ट्रायंगल। ओके, तो ये वाले ट्रायंगल में अगर हम लोग देखने जाएं तो ये दोनों सिमिलर ट्रायंगल होंगे, यस और नो। सिमिलरिटी हमको प्रूफ नहीं करना, हमको पता है कि ये सिमिलर ट्रायंगल होंगे। ये एंगल, ये एंगल 90 हो गया और ये दोनों वर्टिकली हो गए, तो vertically opposite angle A A test से क्या हो जाएंगे, दोनों सिमिलर हो जाएंगे। बट हमको वो चीज प्रूफ नहीं करनी है, हमको मान लेना है कि ये दोनों सिमिलर ट्रायंगल है। अब अगर सिमिलर ट्रायंगल है तो देखो क्या मिलेगा, अगर सिमिलर ट्रायंगल है तो ये जो डिस्टेंस है ये क्या है, देखो जरा यू ओ, ओके, ये जो डिस्टेंस है वो क्या है, देखो जरा वी ओ दिख रहा है, ये वी ओ है ना, ओके, हाँ या ना। ये ये देखो यहाँ पे ये जो डिस्टेंस है ये क्या है, ए बी, ये क्या है, ए डैश बी डैश। तो यहां से अगर मैं रेशो लेने जाऊं तो रेशो क्या मिलेगा मेरे को, यहां से मेरे को मिलेगा that is A B by U naught is equals to, देखो क्या मिलेगा, A dash B dash by V naught. और यहां पे मेरे को चाहिए क्या, A B by A dash B dash by A B, तो A dash B dash by A B चाहिए, तो ए बी को नीचे लेके आओ, we not को ऊपर लेके आओ, तो यहाँ पे V naught by U naught is equals to A dash B dash by A B. अब ये यहाँ पे पुट कर दो तो क्या मिलेगा, यहाँ पे मेरे को मिलेगा D by U E into V naught by U naught, yes और नो। और ये हो गया मेरा मैग्नीफाइंग पावर ऑफ क्या, that is that is that is compound microscope. तो यहां पे देखेंगे तो यहां पे देखो दो चीजें लग रही हैं, ये तो मेरा सिंपल माइक्रोस्कोप का ही हुआ, D by U, D by U क्या होगा मेरा सिंपल माइक्रोस्कोप का हुआ, तो this is nothing but a simple microscope, मतलब ये आई पीस जो है ना मेरा आई पीस वो सिंपल माइक्रोस्कोप की तरह काम करेगा। तो इसको एम ई लिख दो, और मेरा जो ऑब्जेक्टिव है ना, मेरा जो ऑब्जेक्टिव है वो उसका मैग्नीफाइंग पावर हो जाएगा। तो ये ऑब्जेक्टिव का मैग्नीफाइंग पावर, तो इनडायरेक्टली मैं बोल सकता हूं कि मेरा जो मैग्नीफाइंग पावर है कंपाउंड माइक्रोस्कोप का वो क्या है, magnifying power of eyepiece into magnifying power of objective. Yes और नो? मैं क्या बोल सकता हूं, मैं बोल सकता हूं कि जो मेरा मैग्नीफाइंग पावर है किसका, कंपाउंड माइक्रोस्कोप का, वो क्या है, magnifying power of eyepiece into the magnifying power of objective. Clear? बात समझ में आ गई सबको? एवरीवन पक्का <clears throat> समझ में आया? ओके, इसमें भी कंडीशन है, इसमें भी कंडीशन है, बट ऑलरेडी हम लोग ने वो कंडीशन कर लिया है, ऑलरेडी हम लोग ने वो कंडीशन देखा है। तो इसके लिए अगर मिनिमम और मैक्सिमम देखने जाओ ना तो क्या मिलेगा, देखो जरा, इसको थोड़ी देर के लिए साइड में कर देते हैं। तो अगर केस देखने जाओ ना, देखो केस क्या बन जाएगा, केस वन, अगर मैक्सिमम की बात करेंगे तो मैक्सिमम में भाई डी बाई यूई क्या हो जाता है, डी बाई यूई क्या हो जाएगा, D by F plus one. तो यहां पे मैग्नीफाइंग पावर क्या आ जाएगा, मैग्नीफाइंग पावर आ जाएगा that is D by F plus one into ये वैसे ही रहने वाला है, that is V naught by U naught. Okay, और मिनिमम के लिए अगर हम लोग देखने जाए केस टू, तो केस टू क्या बनता है मिनिमम के लिए, याद रखना मिनिमम। सो मिनिमम के लिए मैंने देखा था भाई ये क्या बन जाता है डी बाय एफ, तो यहां पे क्या आ जाएगा डी बाय एफ इंटू ये रहेगा V naught by U naught. Clear, समझा? सो, यही कंडीशन है भाई। कंडीशन सिर्फ किस पे लगेगा, कंडीशन लगेगा मेरा जो आईपीस की तरह एक्ट कर रहा है, जो मेरा सिंपल माइक्रोस्कोप की तरह एक्ट कर रहा है। तो eyepiece act as a simple microscope, तो वहां पे कंडीशन लगेगा। तो वहां पे कंडीशन तो ऑलरेडी मैंने देखा है ना भाई, मैक्सिमम के लिए D by F plus one और मिनिमम के लिए खाली डी बाय एफ, और V naught by U naught को वैसे ही मल्टीप्लाई कर दो। क्लियर, बात समझ में आ गया? क्या होता है कंपाउंड माइक्रोस्कोप समझ में आ गया? ओके, यहां पे खाली एक चीज का ध्यान देना, लेंथ ऑफ कंपाउंड माइक्रोस्कोप क्या होता है। देखो लेंथ ऑफ कंपाउंड माइक्रोस्कोप मतलब दोनों लेंथ के बीच में डिस्टेंस कितना है। सो दोनों लेंथ के बीच में अगर तुम लोग डिस्टेंस देखोगे ना तो क्या है, देखो जरा, V naught plus UE, okay, मतलब length of compound microscope is nothing but क्या है डिस्टेंस, वीओ प्लस यूई, और इसको मॉड में रखना। क्यों मॉड में रखना? क्योंकि ये लेंथ है, ये डिस्टेंस है। ओके, ये तुमको डायरेक्शन का या फिर साइन कन्वेंशन का कोई काम नहीं आने वाला है। डायरेक्टली जो तुम्हारा we not आया उसको यूई से प्लस कर दो, ओके, उसके मैग्नीट्यूड से, याद रखना इसको मॉड में रखा है वो। So this is nothing but a length of the microscope, मतलब दोनों लेंस के बीच में कितना डिस्टेंस है। तो यहां पे देखोगे दोनों लेंस के बीच में डिस्टेंस कितना है, देखो ये we not हो गया और ये यूई हो गया, तो we not plus UE.
क्लियर? बात समझ में आ गया? समझ में आ गया सबको कि क्या होता है कंपाउंड माइक्रोस्कोप? ओके, इसके बाद हमको क्या देखना है? टेलीस्कोप। देखो कंपाउंड माइक्रोस्कोप क्या करता है, कंपाउंड माइक्रोस्कोप मैग्नीफाई करता है, मतलब बड़ा करता है। ओके, टेलीस्कोप की कहानी क्या है? टेलीस्कोप की कहानी क्या है भाई? टेलीस्कोप क्या कर रहा है? टेलीस्कोप ऑब्जेक्ट को पास ला रहा है। ओके, वो बड़ा बड़ा बड़ी की कहानी नहीं है, वो पास लाने की कहानी है। अब जैसे ही वो ऑब्जेक्ट को पास ला रहा है तो ऑब्जेक्ट अपने आप क्या होता जा रहा है, बड़ा होता जा रहा है, मतलब उसका इमेज मेरे को बड़ा अपीयर हो रहा है। ओके, सो यहां पे क्या होता है, देखो यहां पे उल्टी कहानी है। यहां पे जो आईपीस है वो छोटा है, मतलब उसका फोकस छोटा है, बट जो ऑब्जेक्टिव है उसका फोकस बड़ा है, क्योंकि दूर के डिस्टेंस को देखना है, यस और नो। और मान लो यहां से इंफिनिटी से आ रहा है, यस और नो, तो मान लो यहां से रेज आ रहे हैं तो एक रेज तो ऐसी पास होगा, दूसरा रेज बेंड हो जाएगा, बेंड होने के बाद यहां कहीं इंटरसेक्ट करेगा और यहां मेरे को मेरा इमेज मिलेगा, पहला इमेज। ओके, उसके बाद देखो अगर हम लोग देखेंगे रेज तो ऑब्जेक्ट कहां पे बन रहा है, इंफिनिटी। फाइनल इमेज जो मेरे को कहां पे बन रहा है, फाइनल इमेज मेरे को कहां पे बन रहा है, इंफिनिटी पे बन रहा है। ये चीज का ध्यान देना, यहां पे फाइनल इमेज कहां पे बन रहा है, इंफिनिटी पे, मतलब इस तरफ भी जाओगे तो इंटरसेक्ट नहीं होगा, तो इस तरफ लेके जाओगे तो वो इंफिनिटी पे बनेगा। ओके, ये चीज का ध्यान देना यहाँ पे। अब यहां पे मैग्नीफाइंग पावर है ना जो तुम्हारा, वो बहुत सिंपल है। मैग्नीफाइंग पावर देखो क्या मिलेगा, मैग्नीफाइंग पावर। मैग्नीफाइंग पावर होता क्या है, that is beta by alpha. तो जरा यहां से बीटा कैलकुलेट करने की जरूरत करो। देखो बीटा यहां पे अगर हम लोग देखने हैं तो यहां पे फोकस पे, यहां पे क्या बनेगा, फोकस पे वो ये बनेगा, इमेज बनेगा, पहला इमेज, पहला वर्चुअल इमेज। तो फोकस पे अगर हम लोग देखने जाते हैं यहां से बीटा क्या मिलेगा, देखो बीटा मिलेगा adjacent by opposite. Adjacent by opposite मतलब एडजेसेंट क्या है, एफ ई, ओके बाय ये क्या है देखो A B whole divide by alpha क्या है देखो जरा, ये एंगल अल्फा है, तो यहां से अल्फा क्या मिल जाएगा मेरे को, अल्फा क्या मिल जाएगा, अल्फा मिल जाएगा opposite, that is A B, that is A B. यहां पे, यहां पे मिस्टेक हो गया, ये देखो अपोजिट है ना, तो पहले opposite A B by F E आएगा ना, तो ए बी बाय एफ ई आएगा, और यहां पे ए बी बाय देखो बाय क्या हो जाएगा, F O, A B A B cancel, F O ऊपर चला जाएगा बाय एफ ई। तो this is nothing but a magnifying power. किसका, किसका मैग्नीफाइंग पावर है, ये टेलीस्कोप का मैग्नीफाइंग पावर है। किसका मैग्नीफाइंग पावर है, टेलीस्कोप का मैग्नीफाइंग पावर है। क्लियर, समझ में आ गया? Okay, this is nothing but a magnifying power of telescope. अगर हम लोग लेंथ ऑफ टेलीस्कोप देखें तो लेंथ ऑफ टेलीस्कोप क्या होगा देखो जरा, so L is equals to F E plus F O. उनके बीच में कितना लेंथ होगा, जहां पे इत-, इतना फोकस एफ ओ का और प्लस एफ ई का फोकस, और ये क्या ही <coughs> दोनों <coughs> सॉरी एवरीवन।
दोनों क्या ही रहेंगे, दोनों प्लस रहेंगे, यस और नो, दोनों क्या करेंगे, प्लस रहेंगे। ओके, सो यहां पे देखो, मतलब अगर हम लोग देखने जाए, अगर हम लोग देखने जाए तो इनके बीच का, इनका जो इमेज बनेगा वो हमेशा जो वर्चुअल, पहला वर्चुअल इमेज बनेगा वो हमेशा फोकस के डिस्टेंस पे बनेगा। मतलब यहाँ पे इसका focus F O plus F E, और वो हमारा क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा लेंथ ऑफ, मतलब दोनों लेंस के बीच का डिफरेंस, मतलब डिस्टेंस, और वही हमारा लेंथ ऑफ टेलीस्कोप। क्लियर, वही क्या हमारा लेंथ ऑफ टेलीस्कोप। समझ में आ गया सबको, एवरीवन, पक्का? ओके, समझ में आया ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट क्या होता है, simple microscope, compound microscope, telescope, और उसका मैग्नीफाइंग पावर क्या होता है। ओके, चलो बहुत बढ़िया। So here we have completed your topic which is nothing but a, क्या कंप्लीट किया हम लोग ने, optics. यहां पे हम लोग ने optics और Ray Optics कंप्लीट कर दिया। ओके, नेक्स्ट लेक्चर में तुम लोग बोल रहे थे कि सर इलेक्ट्रोस्टैटिक स्टार्ट करो, इलेक्ट्रोस्टैटिक स्टार्ट करो, तो नेक्स्ट लेक्चर में we will start with a topic which is nothing but a electrostatic. Okay, clear. So अगर तुम लोग ने वीडियो यहां तक देख लिया है तो क्या करना है तुमको पता ही है भाई, वीडियो को लाइक करना है, यस और नो, शेयर करना है। अगर कुछ डाउट है तो कमेंट सेक्शन है, कमेंट कर सकते हो, पूछ सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं। मैंने Instagram का आईडी भी दिया हुआ है, अगर तुम लोग चाहिए तो तुम लोग वहां पे भी मेरे को मैसेज कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओके, अगर चैनल पे फर्स्ट टाइम हो तो क्या करना है, सब्सक्राइब करना है, क्योंकि बहुत सारे कंटेंट आने वाले हैं यहाँ पे। ओके, और टेंशन मत लो, हम लोग, मैंने बताया ना कि जैसे कि हम लोग एक्सरसाइज के लिए क्या करेंगे, एक्सरसाइज के लिए हम लोग लाइव लेक्चर्स लेंगे। तो बहुत लोग मैसेज कर रहे हैं कि सर एक्सरसाइज का क्या, उसके लिए हम लोग लाइव लेक्चर लेंगे, टेंशन मत लो। अगर लाइव लेक्चर नहीं पॉसिबल हो गया तो आई विल रिकॉर्ड और डेफिनेटली मैं तुमको वो प्रोवाइड करूंगा। ओके, चलो, सो आज का वीडियो यहीं पे एंड करते हैं। आज के लिए बस इतना ही, that's it for today, thank you so much.